तो IPO सीज़न पीक पे है और उन्हीं IPOs में से एक IPO ओपन हो रहा है 18 दिसंबर से। नाम है Muthoot Microfin. किसी भी कंपनी के IPO में या स्टॉक में पैसा लगाने से पहले हमें ये जानना ज़रूरी होता है कि कंपनी करती क्या है और उसका परफॉर्मेंस कैसा है। तो यहाँ पे बात करें अगर Muthoot Microfin लिमिटेड की, तो ये कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी 1992 में, जो कि एक सब्सिडरी कंपनी है मुथूट पप्पचन ग्रुप की। बेसिकली ये कंपनी माइक्रो लोन्स प्रोवाइड करती है फीमेल कस्टमर्स को जो रूरल रीजन में रहते हैं, जिनको डेवलपमेंट की ज़रूरत होती है। चलिए जानते हैं कि ये कौन से लोन्स होते हैं। इनमें आते हैं group loans for livelihood solutions such as income generating loans, Pragati loans, individual loans, life betterment solutions including loans for cell phones, solar lights and household appliances, health and hygiene loans, secured loans भी ये प्रोवाइड करती है जो गोल्ड लोन्स होते हैं, Muthoot small and growing business MSGB loans. Company ने 2021 में महिला मित्र नाम का मोबाइल ऐप लॉन्च किया था, जिसपे अभी 1.18 मिलियन कस्टमर्स जो हैं बन चुके हैं। और बात करें थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 तक का, तो कंपनी के पास 2.77 मिलियन एक्टिव कस्टमर्स हैं, 1172 ब्रांचेस जो कि 18 स्टेट्स में इंडिया के 321 डिस्ट्रिक्ट्स में चल रही हैं और 10,227 पीपल जो है इसमें वर्क कर रहे हैं। तो ये कंपनी के काम के बारे में एक ओवरव्यू है, जिससे हम ये समझते हैं कि कंपनी एक्चुअल में करती क्या है। 18 दिसंबर को बहुत सारे IPOs ओपन हो रहे हैं, जिसमें Muthoot Microfin IPO भी है। क्लोज होगा 20 दिसंबर को। बात करें प्राइस बैंड की तो वो है 277 टू 291। हमें अप्लाई करना है 291 पे कट प्राइस पे। बात करें फेस वैल्यू की तो टेन रुपी पर शेयर है। टोटल इशू जो है 960 करोड़ का है और लॉट साइज जो है 51 शेयर्स का है, जिसमें फ्रेश इशू है 760 crore, 200 crore offer for sale है, मतलब कि एग्जिस्टिंग जो प्रमोटर हैं वो अपनी स्टेक सेल कर रहे हैं। जो एम्प्लॉयज हैं उनके लिए डिस्काउंट है फोर्टीन रुपी पर शेयर का, मतलब जो प्राइस 291 है उस पर फोर्टीन रुपये का डिस्काउंट मिलेगा जो एम्प्लॉयज हैं। और कंपनी का IPO लिस्ट होगा बीएसई और एनएसई के साइट्स पे। ALLOTMENT की बात करें तो ALLOTMENT ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को हो जाएगा, मतलब कि 20 को क्लोज होगा, 21 को ALLOTMENT हो जाएगा। रिफंड 22 तक हो जाएंगे, क्रेडिट शेयर हो जाएंगे 22 को।
और लिस्टिंग जो है वो नेक्स्ट वीक 26 को होंगे, क्योंकि बीच में हॉलीडेज पड़ रही हैं क्रिसमस की। बात करें रिजर्वेशन की तो रिजर्वेशन में क्यूआईबी और रिटेल की, क्यूआईबी के लिए 50 परसेंट, रिटेलर्स के लिए 35 परसेंट जो एज यूजुअल है, एच के लिए 15 परसेंट। बात करें कंपनी के फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स की तो कंपनी ने यहाँ पे पिछले तीन साल का रिकॉर्ड प्रेजेंट किया है, जिसमें 21 से 23 तक का, जिसमें एसेट्स की बात करें तो 21 से 23 तक एसेट्स डबल हो चुके हैं 4183 करोड़ से 8529 करोड़। रेवेन्यू की बात करें, रेवेन्यू भी ऑलमोस्ट डबल से प्लस कर दिया है, मतलब 696 करोड़ से 1446 करोड़ रेवेन्यू पहुँच चुका है दो साल में पिछले, जो कि एक बहुत अच्छी चीज़ है, कंपनी को स्ट्रॉन्ग पॉइंट दिखाता है। चलो रेवेन्यू तो बना लिया, प्रॉफिट कितना है? 21 में प्रॉफिट किया था सेवन करोड़, और अभी अगर 23 की बात करें तो वो है 163.89 करोड़। 21 के टाइम पे कोविड चल रहा था और अभी कंपनी 163 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट कर रही है। बहुत पॉजिटिव बात है, बहुत अच्छी चीज़ है कंपनी के लिए। नेटवर्थ की बात करें तो वो है 889 करोड़ जो 21 में थी और अभी वो पहुँच चुकी है 1625 करोड़। रिजर्व्स एंड सरप्लस की बात करें जो 21 में 642 करोड़ था, वो अभी पहुँच चुका है 1282 करोड़। टोटल बोरोइंग्स की बात करें, टोटल बोरोइंग्स भी डबल है। ये थोड़ा सा एक निगेटिव पॉइंट है कंपनी के लिए। 3015 करोड़ से 6493 करोड़ बोरोइंग पहुँच चुकी है। बात करें यहाँ पे इंडिकेटर्स की, पी इसका जो है, जिस पी पे ये अपना IPO लेके आ रही कंपनी, वो है 24.96। मार्केट कैप हो जाएगा 4960 करोड़। आरओई की बात करें, रिटर्न ऑन इक्विटी 11.06 परसेंट, जो कि अट्रैक्टिव नहीं दिख रहा है। डेट टू इक्विटी सबसे बड़ा निगेटिव पॉइंट इस IPO का 3.99, जो कि बहुत ज़्यादा है, यूजुअली वन होना चाहिए। ईपीएस की बात करें 11.98 और रिटर्न ऑन नेटवर्थ 10.08 परसेंट। यहाँ पे इंडिकेटर्स जो हैं वो बहुत अच्छे नहीं, अट्रैक्टिव नहीं लग रहे हैं। तो चलिए बात करते हैं हम grey market premium and market demand के बारे में, जो एक मेन ऑब्जेक्टिव है अभी के लिए listing gain के पर्पज से। तो मार्केट में इसका IPO का Grey Market ओपन हो गया था वन सिक्सटी रुपीज़ पे, और जो अभी लगातार डाउन साइड पे है और एट्टी रुपीज़ पे पहुँच चुका है धीरे धीरे, मतलब 27.49 परसेंट के listing gain के चांसेस यहाँ पे बन रहे हैं।
बाकी आने वाले टाइम में इसका subscription कैसा जाता है, डिमांड कैसी रहती है, उस पर डिपेंड करेगा। INOX CVA IPO जो कि 14 दिसंबर को ओपन हुआ था और इसका लास्ट डे 18 दिसंबर है। इस IPO का कट ऑफ प्राइस है सिक्स हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़, जिसमें हमें अप्लाई करना है। 22 शेयर का लॉट है और 1459 करोड़ का टोटल इशू साइज है, जो पूरा का पूरा ऑफर फॉर सेल है। ALLOTMENT इसका 19 दिसंबर को हो जाना है। 20 दिसंबर को शेयर क्रेडिट हो जाएँगे और रिफंड भी हो जाएँगे सारे। लिस्टिंग थर्सडे को मतलब ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को हो जाएगा। बात करें 14 और 15 दिसंबर के subscription स्टेटस की, तो टोटल subscription इसका हो चुका है 7.11 टाइम्स। रिटेलर्स ने यहाँ पे 8.22 टाइम्स सब्सक्राइब कर लिया है। क्वालिफाइड ने अभी पैसा नहीं लगाया है, 0.17 लास्ट डे ही इनमें पैसा लगता है। नॉन इंस्टीट्यूशनल ने 13.75 टाइम्स, बिग एच नाइस ने 12 टाइम्स और बात करें स्मॉल एच नाइस की तो 17.24 टाइम्स सब्सक्राइब कर लिया है। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको लगातार अपडेट मिलती रहे। बात करें INOX IPO के GMP की, तो सबसे हाईएस्ट listing gain के चांसेस अभी तक INOX IPO में ही दिख रहे हैं। 84.09% पर ट्रेड कर रहा है GMP 555 रुपीज़ पे। तो अभी लास्ट डे बाकी है, आप डिसीजन बना सकते हैं इसमें।